तो गाइज़ अगर आप अपने फेसबुक पेज का नाम चेंज करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पर अगर आप ये नहीं जानते कि फेसबुक पेज और प्रोफाइल ज़रा अलग अलग होती है, तो अगर आप फेसबुक प्रोफाइल का नाम चेंज करना चाहते हो तो लिंक मैं उसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख सकते हो। ये वीडियो होने वाला है कि हम फेसबुक पेज का नाम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर इसे ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले अपना फेसबुक अपडेट है या नहीं ये चेक करना है, क्योंकि फेसबुक के बहुत सारे अपडेट्स आते रहते हैं जिसके वजह से फेसबुक की थोड़ी बहुत सेटिंग भी चेंज हो जाती है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फेसबुक को अपडेट कर लेना है। इसके बाद आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। अब आपको अपने उस पेज को सिलेक्ट करना है जिसका नाम आपको चेंज करना है। तो यहाँ पर मैं एक पेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर इस पेज को सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे के साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन है, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है और उसके नीचे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और आपको यहाँ पर सबसे स्टार्टिंग में ही पेज सेटिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में ही पर्सनल इंफॉर्मेशन के नीचे एक नेम वाला ऑप्शन है, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। अब आपको अपने फेसबुक पेज का जो भी नाम रखना है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर ए के मोटिवेशन की जगह पर ए के गेमिंग नाम रख दिया है। अब आप यहाँ पर एक बात ध्यान से देख लेना, एक बार अगर आप अपने फेसबुक पेज का नाम चेंज करते हो तो आपको साठ दिनों तक, मतलब दो महीने तक आपको नाम चेंज करने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए आपको एक बार ही अपने फेसबुक पेज का नाम चेंज करना है और उसे अच्छे से ध्यान से रखना है, आप जो चाहते हो वो। अगर आप फिर से अपने फेसबुक पेज का नाम चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए आपको साठ दिनों तक रुकना होगा, मतलब दो महीनों तक। इसके बाद आपको यहाँ पर नाम सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर रिव्यू चेंज का एक ऑप्शन मिल जाता है, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये बता रहा है कि आपके जो पेज का करंट नाम था वो था ए के मोटिवेशन और आपने न्यू नाम रख दिया है ए के गेमिंग, तो ये हमारा यहाँ पर सही है। अब आपको यहाँ पर अपने फेसबुक के जो प्रोफाइल है वहाँ पर आपने जो पासवर्ड को डाला था उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो मैंने यहाँ पर पासवर्ड को भर दिया है। उसके बाद आपको नीचे के साइड एक सेव चेंजेस का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है।
अब आप यहाँ पर देख सकते हो हमने जो पेज का नाम चेंज किया था वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। आपको यहाँ पर बैक जाकर भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखना, मैं यहाँ पर पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पेज का जो नाम एक के मोटिवेशन से एक के गेमिंग हो चुका है। तो गाइज़ ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Bye bye.